नमस्कार दोस्तों, astrobelief astrology में आप सभी का स्वागत है। मैं विवेक दुबे। दोस्तों आज बात करूंगा 2023 में जो चार मेजर ट्रांजिट होने वाले हैं। मेजर ट्रांजिट से मेरा मतलब है वो प्लैनेट्स जो एक राशि में एक साल या एक साल से अधिक समय तक रहते हैं। बात करूंगा शनि देवता, बृहस्पति देवता, राहु और केतु की जो ट्रांजिट होने वाली है, जिसको हम सालाना राशिफल के रूप में भी देखते हैं, इसका क्या प्रभाव होगा वृश्चिक राशि। अगर आपकी राशि वृश्चिक है या आपका लगन वृश्चिक है दोस्तों, तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। लगन और राशि दोनों के लिए जो फल हैं वो समान ही होते हैं, इसका ध्यान रखिएगा। अब बात करेंगे कि किस तरह के फल मिल सकते हैं वृश्चिक के लिए। सबसे पहले ग्रहों की स्थितियां समझ लेते हैं दोस्तों। 17 जनवरी को शनि देवता आपके चौथे भाव में आ जाएंगे, जहां पे 11 नंबर लिखा है। कुंभ राशि में शनि देवता का गोचर हो जाएगा और आपके चौथे भाव में शनि देवता आ जाएंगे, जो कि पंच महापुरुष योग बनता है, जो कि बहुत ही बेहतरीन योग बनता है पंच महापुरुष योग। और 22 अप्रैल को बृहस्पति देवता जो हैं आपके पंचम भाव से छठवें भाव, जहां पे एक नंबर लिखा हुआ है मेष राशि, जहां पे मेष राशि में बृहस्पति देवता का गोचर हो जाएगा 22 अप्रैल 2023 को। और 2000 यानी कि समझ लीजिए अप्रैल से लेके अक्टूबर 30 अक्टूबर तक ये जो महीना है, इसमें बृहस्पति देवता एवं राहु देवता की युति जो है आपके छठवें भाव में, सिक्स्थ हाउस में जुपिटर और राहु साथ में रहने वाले हैं कंजंक्शन में। ऑन थर्टीथ अक्टूबर यानी 30 अक्टूबर 2023 को राहु देवता गोचर करेंगे आपके पंचम भाव, जहां पे 12 नंबर लिखा है आपका फिफ्थ हाउस है, पंचम भाव है। और केतु देवता ट्रांजिट करेंगे आपके 11वें भाव, जहां पे 6 नंबर लिखा है वो आपका 11वां भाव है। तो ये ओवरऑल ट्रांजिट की पोजीशन है, प्लैनेटरी पोजीशन है। सबसे पहले समझ लेते हैं शनि देवता का जो गोचर हो रहा है उसका क्या फल होगा। शनि देवता का जो गोचर हो रहा है दोस्तों आपके चौथे भाव में हो रहा है, पंच महापुरुष योग का निर्माण हो रहा है। तो पंच महापुरुष योग अपने आप में बहुत ही बेहतरीन योग माना जाता है, लेकिन याद रखिएगा शनि देवता चौथे भाव के लिए बहुत अच्छे ग्रह नहीं होते हैं। सो ये माइट भी आपके करियर के लिए हेल्पफुल होगा। लाइफ में जो भी कर, जो भी आप जॉब में, प्रोफेशन में, करियर में जो भी कर रहे हैं उसमें ये राइजिंग देंगे विथ, विथ स्ट्रगल। यहाँ पे थोड़ा सा आपको ज़्यादा पुश करना पड़ेगा, बट हाँ एट द सेम टाइम यहाँ पे आपको सक्सेस भी मिलेगी, यहाँ पे आपको श्योरली सक्सेस मिलेगी, क्योंकि शनि देवता का दूसरा नाम ही है श्योरिटी। तो यहाँ पे थोड़ी मेहनत ज़्यादा कराएंगे शनि देवता, बट यहाँ पे आपको सक्सेस भी दिलाएंगे। और, और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अप्रैल जो ये समय रहेगा अप्रैल से लेके अक्टूबर तक का, यानी शनि देवता का ट्रांजिट होगा तब तक राहु देवता, बृहस्पति देवता ये छठवें भाव में रहे, तो इनकी दृष्टियां जो है दशम भाव पे रहेगी। यानी कि राहु देवता, शनि देवता दोनों की दृष्टियां आपके दशम भाव पे, साथ ही साथ बृहस्पति देवता की भी दृष्टियां आपके दशम भाव पे है।
तो करियर में थोड़ा सा आपको मैं कहूँगा थोड़ा ऐसा हो सकता है कि रेजिस्टेंस फेस करना पड़े। रेजिस्टेंस मतलब हो सकता है आपके कुछ चैलेंजेस, यानी कि वो काम थोड़ा सा ऐसे काम आपसे कर, बोलते हैं ना कि जो जहाँ पे आप काम नहीं करना चाहते हैं, या फिर आपका बॉस कहते हैं ना कि कभी-कभी आपको परेशान करने के लिए कुछ ज़्यादा टास्क दे दिया, कुछ, कुछ इस तरह के चीज़ें जहाँ पे आपकी जो अथॉरिटी, आपकी स्टेटस जो है, आपको आपके स्टेटस को बचाने के लिए थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, थोड़ा सा कहने के लिए चैलेंजेस, रेजिस्टेंस को यहाँ पे फेस करना पड़ेगा। लोगों की रेजिस्टेंस को यहाँ पे मैं रेजिस्टेंस वर्ड सही होगा कि लोगों जो आपको परेशान करेंगे थोड़ा सा उसको लेके अपने आप को संभालना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि ये जो समय रहेगा दोस्तों जब दो शनि और राहु जैसे प्लैनेट आपके दशम भाव करियर हाउस को देखेंगे तो थोड़ा सा हो सकता है आपके बॉस, आपके कलीग या फिर कुछ ना कुछ करियर में थोड़ा सा आपको रेजिस्टेंस फेस करना पड़े इनकी तरफ से, इनकी तरफ से कुछ अपोजिशन आए, इनकी तरफ से कुछ ना कुछ चैलेंजेस आपको फेस करने पड़ सकते हैं। बट लेकिन हाँ, करियर के लिए चीज़ें बुरी नहीं है, चीज़ें अच्छी ही होंगी। सिर्फ ये है कि थोड़ा हार्डशिप हो सकता है, थोड़ा रेजिस्टेंस हो सकता है, ये देखने मिलेगा। अगर बात करूँ दोस्तों यहाँ पे एजुकेशन की, फिफ्थ हाउस के फिफ्थ हाउस जो है एजुकेशन का होता है, हमें पता है। शनि देवता जब गोचर करेंगे लगभग जो अप्रैल अप्रैल तक, यानी जनवरी से लेके अप्रैल तक का जो ये ये जो महीना, ये एजुकेशन के लिए हर एक पर्पस के लिए काफ़ी अच्छा है, कंपटीशन के लिए अच्छा है। लेकिन जब बृहस्पति देवता छठवें भाव में आएंगे, यानी आपके पंचम भाव के स्वामी छठवें भाव में आएंगे, तो, तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम अगर आप देने वाले हैं, कंपटीशन बेस्ड एजुकेशन आप कर रहे हैं तो उसके लिए अच्छा है। फॉर्मल एजुकेशन के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, थोड़ा सा आपको डिफिकल्ट हो सकता है, आपकी फोकस्ड जो है, आपकी फोकस जो है वो थोड़ी सी डाइल्यूट हो सकती है। तो अपने फोकस रख के अपनी एजुकेशन की तरफ आपको बढ़ना चाहिए। यहाँ पे आप गलत जगहों पे, गलत चीज़ों या गलत किसी के गाइडेंस में डाइवर्ट ना हो, ये मैं आपको सलाह दूंगा, क्योंकि फिफ्थ हाउस के लॉर्ड जो है सिक्स्थ हाउस में जा रहे हैं, वहाँ पे राहु देवता के साथ वो कंजंक्शन में रहेंगे। तो राहु देवता जो है वो कन्फ्यूजन, ऑब्सेशन, इल्यूजन के मालिक हैं और बृहस्पति देवता ज्ञान और फिफ्थ हाउस के लॉर्ड हैं आपके, तो ये चीज़ें हो सकती। सेम चीज़ मैं कहूँगा अगर लव रिलेशन से रिलेटेड चीज़ें उसके लिए भी बहुत अच्छा संकेत नहीं, लव रिलेशन के लिए भी चीज़ें थोड़ी सी अपसाइड डाउन हो सकती हैं, चीज़ें चैलेंजिंग हो सकती हैं आपके केस में। बाकी यहाँ पे मैं सबसे बेस्ट अगर कहूँ तो करियर ही है एक वृश्चिक राशि, वृश्चिक के लिए, स्कॉर्पियो के लिए करियर एक सही चलेगा, चैलेंजेस के साथ चलेगा, लेकिन चीज़ें आपको सक्सेस भी देता चलेगा। एट द सेम टाइम ये पूरे ट्रांजिट में सबसे ज़्यादा ध्यान क्या रखना है आपको, सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है आपके फाइनेंशियल प्लानिंग्स पे। लोन अगर लेने वाले हैं, सडन कोई डिसीजन ले लिया आपने लोन का, मत लीजिएगा, बहुत सोच समझ के कैलकुलेट हो करके कि ये लोन आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, इसको लेके बहुत ज़्यादा विचार कीजिएगा, क्योंकि बृहस्पति देवता छठवें भाव में आए हैं। बृहस्पति जब छठवें भाव में आते हैं तो लोन वगैरह काफ़ी आसानी से मिलता है और ऐसी स्थितियां भी बनती है कि जहाँ पे आपको लोन लेना पड़ जाए।
और याद रखिए यहाँ पे बृहस्पति देवता यानी जुपिटर आपके सेकंड हाउस जो मनी, फैमिली और आपकी वाणी और आपकी ईटिंग हैबिट्स के हैं, तो सिक्स्थ हाउस में आ रहे हैं। तो कोई फाइनेंशियल डिसीजन ऐसा ना ले ले जहाँ पे आपका मनी एग्जॉस्ट हो। यहाँ पे चांसेस ये होते हैं कि आपका मनी एग्जॉस्ट हो, आपका फाइनेंशियल सिचुएशन थोड़ा एग्जॉस्ट पे चला जाए, इस इससे आपको बचना है। इसलिए फाइनेंशियल प्लानिंग जो भी कर रहे हैं सोच समझ के कीजिएगा, बहुत ध्यानपूर्वक करिएगा। अचानक कोई भी बड़ा लोन मत लीजिएगा अनटिल अनलेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी अगर नहीं है तो। उसके अलावा दोस्तों समझ लीजिए फरवरी फरवरी का जो महीना है, उसके बाद जुलाई अगस्त का महीना है, इस पे विशेष ध्यान देना है स्वास्थ्य पे, आपके हेल्थ के लिए। ये मैं बहुत इंपॉर्टेंटली कह रहा हूँ, हेल्थ के लिए फेब का महीना, जुलाई अगस्त का महीना और इवन नवंबर का महीना भी मैं कहूँगा ये वो मंथ है जहाँ पे आपके हेल्थ का विशेष आपको ध्यान देना, आपकी पर्सनैलिटी का विशेष ध्यान देना है, क्योंकि ये वो समय रहेगा जब शनि देवता, राहु देवता, इन सब की दृष्टियां मंगल पर रहेंगी, जो आपके लगन के भी मालिक है और सिक्स्थ हाउस के भी मालिक है। सो दुश्मनों से परेशानी हो सकती है भाइयों, क्योंकि मंगल सिग्निफिकेटर हैं आपके चार्ट में सिक्स्थ हाउस के, तो फ्रॉम एनिमीज कुछ प्रॉब्लम हो सकते हैं, कर्जों की वजह से कुछ दिक्कत परेशानी आ सकती है। ये सारी जो चीज़ें हैं इसके सिग्निफिकेटर हैं आपके चार्ट में। और साथ ही साथ मंगल बाय डिफॉल्ट सिबलिंग्स के सिग्निफिकेटर होते हैं, आपको पता है मेल सिबलिंग्स के लिए। तो मेल सिबलिंग्स की तरफ से कोई ट्रबल ना हो, रिश्ते को रिश्तों को अच्छा करते हुए चलें, रिश्तों को समझदारी से लेके चलें, ये मैं सलाह दूंगा। और प्रॉपर्टी रिलेटेड डिसीजन जो मैंने ये महीने आपको बताया, फरवरी, जुलाई, अगस्त, नवंबर, दिसंबर, इसमें कोई आ, खास करके प्रॉपर्टी से रिलेटेड बड़ा डिसीजन मत लीजिएगा, चाहे वो बाई करना हो चाहे वो सेल करना हो, इसके आगे पीछे या एक महीना आगे पीछे जाके ही आप कोई डिसीजन लीजिएगा, स्पेशली जब आप किसी रियल स्टेट या फिर प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई डिसीजन लेने वाले हैं तो उस उस बेसिस में मैं कहूँगा। बाकी ये साल बहुत अच्छा योग बना रहे हैं शनि देवता, तो कहीं ना कहीं आप अपने कंफर्ट को राइज कर सकते हैं, जैसे कि आप कोई घर ले सकते हैं। खास करके अगर आपके जन्म कुंडली में, बर्थ चार्ट में शनि देवता ग्यारहवें भाव में बैठे हुए हैं तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आप ये पूरे अढ़ाई साल में, क्योंकि शनि देवता अढ़ाई साल आपके टू एंड हाफ ईयर्स आपके फोर्थ हाउस में रहने वाले हैं, तो घर खरीदने के लिए या घर कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं, नया घर ले सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा यहाँ पे चीज़ें थोड़ी स्लो चलेंगी, बट इसके चांसेस बहुत ज़्यादा हाई है अगर आपके शनि देवता ग्यारहवें भाव में है और सेकेंडली शनि देवता की महादशा या अंतर्दशा चल रही है, तो बहुत ज़्यादा ही इसका इफेक्ट आपके ऊपर पड़ेगा। अब शनि देवता चौथे भाव में है दोस्तों। चौथा भाव इमोशंस का होता है, चौथा भाव होता है पब्लिक डीलिंग्स का। तो थोड़ा शनि देवता जब चौथे भाव से संबंध बनाते हैं, आदमी पब्लिक डीलिंग से अपने आप को थोड़ा सा बचाता है, थोड़ा सा कटने की कोशिश करता है। जैसे कि बहुत ज़्यादा रिश्तेदार अगर आपके घर में आ गए तो हो सकता है कि इस वक्त आप बहुत ज़्यादा घुलना मिलना पसंद ना करें, थोड़ा अपने में रहना पसंद करें। ये सिचुएशन बनता है कि इमोशनली थोड़ा सा आप अपने आप को रिजर्व्ड बना सकते हैं। ये सब, ये ऐसा समय है कि इमोशनली खुद को थोड़ा सा रिजर्व्ड रखने की कोशिश करेंगे आप। बहुत ज़्यादा घुलना मिलना इस वक्त आपको अच्छा नहीं लगेगा, ऐसा सिचुएशन हो सकता है। तो ये कुछ ऐसे सिचुएशन है दोस्तों। और जब राहु देवता अक्टूबर महीने में ट्रांजिट करेंगे आपके फिफ्थ हाउस में, केतु देवता आ जाएंगे इलेवेंथ हाउस में, तो ये वो ये समय जो रहेगा मैं कहूँगा संतान के लिए, संतान से जुड़ी यानी कि कोई भी डिसीजन है, संतान से कुछ दिक्कत परेशानी आपको हो सकती है, संतान से कोई वाद विवाद या कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ सकता है। खास करके जो लेडीज़ प्रेग्नेंट है उनके लिए अक्टूबर के बाद का समय जो है प्रेग्नेंट लेडियों को थोड़ा सा ध्यान रख के चलने के लिए मैं सलाह दूंगा, बिकॉज राहु देवता ट्रांजिट कर रहे हैं आपके फिफ्थ हाउस में, आपके फिफ्थ हाउस के जो मालिक हैं वो सिक्स्थ हाउस में जा रहे हैं, तो थोड़ा सा सिचुएशन ऑड सिचुएशन यहाँ पे शो कर रहे हैं रिलेटेड टू जो अभी लेडीज़ हैं जो कंसीव करना चाहती हैं या कुछ भी रिलेटेड चिल्ड्रन रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं तो उनके लिए थोड़ी प्रॉब्लम दे सकते हैं यहाँ पे मैं कहूँगा। बाकी जो चीज़ें हैं यहाँ पे करियर से रिलेटेड चीज़ें ठीक चलेंगी, फाइनेंस लगभग ठीक रहेगा, बस नए कुछ आप लोन ले रहे हैं या फिर कुछ नया ऐसा किसी को पैसा देना है तो कहीं ध्यान से दीजिएगा, किसी को पैसे पैसे आपके स्टक ना हो। जैसे मैंने कहा आपका मनी एग्जॉस्ट की सिचुएशन पे ना जाए, इसका विशेष ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों ये था वृश्चिक के लिए। अगर आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं या एस्ट्रोलॉजी एस्ट्रोलॉजी का कंसल्टेशन कराना चाहते हैं तो आप मेरे वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। काफ़ी इंटरेस्टिंग नॉलेजेबल वीडियोस भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप एस्ट्रोलॉजी में इंटरेस्ट रखते हैं तो एक बार ज़रूर देखिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार।